सुरामेरय मज्जपम्मदट्ठाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरय मज्जपम्मदट्ठाना वेरमणि सिक्खा।
धम्म प्रकाश उत्सव या दीपावली या दिवाली। दिवाली दीपावली भारत ही नहीं पूरे एशिया का बहुत ही प्रमुख एक उत्सव है, फेस्टिवल है। और ये उत्सव और फेस्टिवल इसलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्राचीन और पुराना है। मगर किसी को भी आज तक इसकी सही जानकारी नहीं है कि दीपावली, दिवाली या धम्म प्रकाश उत्सव कब से कैसे आरंभ हुआ, क्योंकि भारत की सभी पुरानी किताबें अगर इतिहास की हम छानें तो उसमें भी नहीं मिलता, और जो बिना इतिहास की किताब हैं जिनमें ना समय है, ना प्रकाशक है, ना लेखक है, ना राइटर है, ना ही स्थान है, और ना ही उन किताबों में ये जानकारी है कि ये पहले कहाँ से चला, या जो इसमें जो जानकारी है उसकी कोई ऑथेंटिसिटी या उसका कोई पत्थर या उसकी कोई लिखा या कोई ताम पर मिलता हो। इसका मतलब जो दीपावली या जो धम्म प्रकाश उत्सव है वो पुराना है काफ़ी, मगर बुद्ध का जो साहित्य है, यानी बुद्ध ने जो ऐतिहासिक साहित्य लिखा हुआ है, उसके साहित्य में जो श्रीलंका में मिलता है दीपदान करके, वहाँ से एक लाइन मिलती है जो बताई जाती है और जिसका जिक्र जो सम्यक प्रकाशन के शांति स्वरूप बौद्ध जी हैं उन्होंने अपनी वीडियो में किया है, दीपदान करके, जहाँ दीप दिए जाते हैं, तो उन्होंने उसका नाम दीपदानोत्सव वहाँ से लिया। मगर धम्म प्रकाश उत्सव यानी जो दीपावली है, वो दीपावली ये तो तय है कि वो बुद्ध के बाद आरंभ हुई है, और चूंकि इसका नाम धम्म प्रकाश उत्सव है, धम्म का प्रकाश है, तो ये भी तय है कि ये धम्म की दीपावली है। धम्म की दीपावली है तो यानी धम्म की दियावली है, और ये धम्म के बाद आरंभ हुई है, जब धम्म आया उसके बाद, तो बुद्ध के बाद आरंभ हुई है और धम्म की खुशी में आरंभ हुई है। क्योंकि अगर आप एक बार कोई दीप जलाते हैं तो दीप शब्द कहाँ से आता है? दीप शब्द आता है बुद्ध के इतिहास से। जब हम कहते हैं अत्त दीपो भव, यानी अपना दीपक हो जाओ, अपना दीपक बनो, अपना दीपक हो, तो इसका मतलब है कि दीपक क्या करता है? प्रकाश देता है। तो यानी कि आपको अपना प्रकाश खुद बनना है, तो आप जलेंगे तो है नहीं दीपक की भांति, यानी आपके अंदर एक लौ या बाती तो है नहीं कि कोई आग लगा के प्रकाश देगा। तो खुद को कैसे जलना है और खुद को कैसे प्रकाश देना है, ये उदाहरण बुद्ध ने सेट किया और बुद्ध ने बताया। तो बुद्ध ने ही कहा अत दीपो भव, यानी बुद्ध पहले खुद जले, जलने के बाद में, जलने का मतलब है तप किया, साधना की, Vipassana की, मेडिटेशन किया, साध किया, जिसको श्राद्ध भी बोलते हैं, साध किया। तो जो साध किया, साधना की, तप किया, मेडिटेशन किया, Vipassana की, उसमें वो जले। छः साल तक उन्होंने मेहनत की। उसके बाद जो प्रकाश आया, पकाश आया, वो प्रकाश को धम्म के नाम से जाना, क्योंकि धम्म का मतलब है अहं धारण, यानी जो मैं धारण करता हूँ, यानी जो वस्तुएं धारण करती हैं, यानी जो प्रकृति है, जो नेचर है, जो नेचर का लॉ है। तो उस नेचर के लॉ की वजह से इसका नाम धम्म प्रकाश उत्सव पड़ा। तो जाहिर सी बात है, उत्सव का मतलब है कि वहाँ जितने भी लोग हैं उन सब में इसका वास कराना, उन सबको बताना जो उत्सव हुआ है, वहाँ सारा सम्मेलन हुआ है। तो ये धम्म के आने के बाद हुआ है और जाहिर सी बात है कि धम्म के बाद में जो उत्सव स्टार्ट हुए हैं वो बुद्ध ने ही आरंभ किए हैं। तो ये तय है, इसमें कोई झगड़ा नहीं है कि ये बुद्ध से आरंभ होती है और बुद्ध के अत दीपो भव से दीपक आया है। दीपक नाम पाली के अंदर ही पहले से है और दीपक से ही बहुत सारे शब्द बने हैं और दीपदान भी वहीं से बना है, यानी प्रकाश का दान करना, धम्म के प्रकाश का दान करना। इसका मतलब कोई ये ना समझे कि एक दिया लिया, क्योंकि दिया से दियावली बनी है, दिवाली बनी है और दीप से दीपावली बनी है, दोनों का मतलब एक ही है। दिया जो शब्द है वो बाद में आया है, दीप शब्द पुराना है बुद्ध से पहले का। तो वो जो शब्द है जहां से ये दीपों की आवली बनी है, आवली का मतलब होता है पंक्ति बनाना, लाइन बनाना। कैसी लाइन बनाई है? एक तो आप कह सकते हैं कि दिए से दिए जलाना और लाइन में लगाना दीपावली हो गई आज के समय। मगर धम्म प्रकाश दीपावली बनानी हो या धम्म प्रकाश की दिवाली मनानी हो तो धम्म के प्रकाश की लाइन लगानी है। ये लाइन बुद्ध ने बनाई जब बुद्ध ने सभी लोगों को लगातार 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 लाइन लगाकर धम्म सिखाया और सबसे पहले अपने गांव से, अपने कपिलवस्तु से, अपने कपिलवस्तु में जाकर अपने परिवार के लोगों को वहां से उनको लिया और वहां से उनको सिखाया। जब उनके पिता ने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि वो एक बार गांव आए तो वो गांव आए, यानी कपिलवस्तु आए, अपने कबीले में आए। और कबीले में जब वो आते हैं तो आने का नियम बुद्ध ने बनाया है कि कोई भी भिक्खु बारिश में कहीं नहीं जाएगा, बारिश में वहीं रहेगा, उसको वत्सावास करना पड़ेगा। बारिश में जाना आसान भी नहीं है क्योंकि बारिश हो रही है, कीचड़ है, पक्की सड़क तो है नहीं, ईंट तो है नहीं और पत्थरों की सड़क बहुत बाद में अशोक ने बनवाई है। तो कच्चे रास्ते हुआ करते थे जो सांप से, कीट से, पतंगों से, झाड़ियों से भर जाया करते थे, जिसमें चलना जान का जोखिम होता था। इसलिए बुद्ध ने नियम दिया कि आपको यहीं रहना है कम से कम तीन महीने, ज़्यादा से ज़्यादा चार महीने। तीन महीने के बाद आप जा सकते हैं। पवरना बोलते हैं उसको, यानी पवन की तरह आपको रमन करना है, तो निकलना है बाहर पवन की तरह। तो जाने का समय है, पंद्रह दिन हो चुके हैं, जाना शुरू कर दिया भिक्खु ने।
तो जो शुद्धोधन का निमंत्रण आता है उनके पिता का, तो उसको स्वीकार करते हैं और जैसे ही पवर्णा आती है उसमें तैयारी करते हैं और भिक्खु संघ चल देता है कपिल वस्तु की तरह। जब कपिल वस्तु जाता है तो वहाँ जो पहुँचना है तो खबर आती रहती है कि अब बुद्ध यहाँ पहुँच गए भिक्खु के साथ, अब भिक्खु संघ के साथ बुद्ध यहाँ पहुँच गए हैं। और जो वो पहुँचने वाले हैं जिस दिन, उस दिन अमावस आना है, अमावस की रात आनी है, तो यानी अमावस को वो सुबह सुबह वहाँ पहुँचेंगे। तो देखिए क्या होता है। दरअसल वहाँ चावल की फसल आई हुई है, इन दिनों चावल की फसल आ जाती है। चावल की फसल को तंडुल बोलते हैं, चावल के दानों को तंडुल। और तंडुल नाम बहुत फेमस है, मगर अभी हटा दिया गया है। चावल को भात बोलते हैं, पके हुए को, या भात से ही भत्ता बना हुआ है। और चावल शब्द जो आया है वो बाहर से आया है, पाली का शब्द चावल नहीं है। तो इसको तंडुल बोलेंगे, इसको भात बोलेंगे, इसको ओदन बोलेंगे। ओदन से ही नाम है, जो बुद्ध के पिता का नाम है शुद्धोधन, यानी साफ चावल। और जो अमितोदन है, यानी कि अमित, यानी कि जिनकी आभा खत्म ना होती हो ऐसे चावल। या जो सुक्कोधन है, उनके चाचा हैं, तो इसका मतलब है सफ़ेद चावल, यानी ओदन से है। ओदन माना भी चावल होता है, पके हुए भात होता है। तो तंडुल जो होता है, मगर सारे जितने भी ग्रेन्स होते हैं उनको दही बोलते हैं। और दही से धान्य बना है और दही से ही धन बना हुआ है। यानी जितने भी हैं, चाहे वो जौ के दही हैं, धान्य हैं, ग्रेन्स हैं, दाने हैं, या वो गेहूं के दाने हैं, या वो मकई के दाने हैं, किसी के भी, या बाजरे के दाने हैं, उन सबको दही बोला जाता था। तो दही आ रहा है, धन आ रहा है, धान आ रहा है, तो इसको कैसे प्रदर्शित करते हैं? क्योंकि पुराने समय में जो महिलाएं थीं वो प्रधान थीं घरों की। तो प्रधान कौन है? प्रधान है महामाया, है नहीं प्रजापति गौतमी। तो प्रजापति गौतमी दोनों बहन रही हैं। महामाया तो एक हफ्ते बाद जा चुकी थी उनके पैदा होने के बाद। तो अब प्रजापति गौतमी है। तो प्रजापति गौतमी जो वहाँ हैं और धान की पूरी मालिक हैं। तो आपने एक फ़ोटो देखा होगा जिसमें एक महिला बैठी हुई हैं और ऊपर से दो हाथी दही को और धान को लगातार डाल रहे हैं। अभी तो वो फोटो बहुत ज़्यादा प्रचलित है जिसमें वो लाखों धान डाले, लक्ष्मी है, यानी कि लाखों के संख्या में दही डाल रहे हैं, तो उसको धन बोल दिया और लक्ष्मी को लाखों को आज के समय लाख बोल दिया। तब लाख की गिनती नहीं हुआ करती थी, अभी लाख की गिनती है। लाख का मतलब ज़्यादा, जिसमें चिन्ह हो, जिसके बहुत ज़्यादा ढेर हो। और कोटि माने जिसका शिखर बना हुआ हो, कोटि राशि मतलब जो शिखर का ढेर हो उसको कोटि राशि बोलते थे। इसमें इतने हैं जो गिने नहीं जा सकते, अभी कोटि को करोड़ों बोलते हैं। तब ये शब्द खाली लक्ष्मी या लख या लाख और या कोटि हुआ करते थे। तब ये करोड़ नहीं थे, तब ये लाख नहीं थे।
तो ये बहुत छोटी छोटी बातें जो दीपावली से संबंधित हैं, ये कमाल की जानकारी इसलिए है क्योंकि बुद्ध रास्ते में हैं और चल रहे हैं। तो क्या आ रहा है? धन तंडुलवंती। तंडुल का मतलब चावल है, दही का मतलब है, दही का मतलब है धान्य, यानी कि जो ग्रेन है वो चावल के हैं और वंती माने महिला है जो उसकी मालकिन है। तो इसको धन तंडुलवंती का नाम बाद में धनवंतरी पड़ा और धनवंतरी से ये धन तेरस पड़ गया, क्योंकि ये तेरहवें दिन आता है तो धान का तेरहवां दिन। धान आ रहे हैं, धान इकट्ठे किए जा रहे हैं पूरे शाक्य संघ में ताकि भिक्खु संघ को खाना खिलाना है, बढ़िया खाना खिलाना है। तो अगला दिन कौन सा है? काड़ी चौदस। काड़ी चौदस का मतलब है, काड़ी का मतलब रात काली है, तो काड़ी चौदस का मतलब है, काड़ी मतलब रात हो गई और चौदस का मतलब है चौदहवां दिन, जब पूरी तरह से चंद्रमा खत्म हो रहा है और छोटा होकर बिल्कुल गायब हो रहा है। और अगले दिन अमावस है, तब चांद दिखाई नहीं देगा, पूरी रात काली होगी। तो क्या कर रहे हैं? फसल पहली बार आई है चावल की, दही की, तंडुल की, उसको पका रहे हैं, उसमें दूध डाल रहे हैं, उसमें शहद डाल रहे हैं, उसमें गुड़ डाल रहे हैं और उसमें पकाकर उसकी पिंडी बना रहे हैं, पिंडी मतलब लड्डू बना रहे हैं और उसको चेक कर रहे हैं, खा के देख रहे हैं कैसा है। भिक्खु आने वाले हैं, भगवान आने वाले हैं, उनको चावल का बढ़िया खाना खिलाना है। सबसे बढ़िया खाना माना जा जाता था जो ये पिंडी पात होता था, यानी पिंडी बनाई जाती थी जिसमें दूध, जिसमें शहद, जिसमें चावल होते थे, मिक्स करके बनाया जाता था। तो वो सारी सारी तैयारी कर रहे हैं और वो घरों के आसपास उजाला भी कर रहे हैं। दिए तो रोज ही जलाते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि वहाँ हमेशा अंधेरा रहता हो, क्योंकि दीप तो बन चुका है पहले से, दीप की जानकारी तो पहले हो चुकी है, दिया बाती की जानकारी हो चुकी है। समाज में ये पता चल चुका है कि अगर तेल डालेंगे और उसमें एक बाती डालेंगे, राग लगाएंगे तो जलती रहती है, उससे प्रकाश होता है। ये जानकारी मनुष्य को हो चुकी है। तो, तो कोई ऐसा उत्सव तो है नहीं कि प्रकाश जलाना है, क्योंकि प्रकाश तो समय के अनुसार बहुत पहले से हो रहा है, मगर प्रकाश का उत्सव है तो हम इसमें दरअसल धम्म लगाना भूल गए। क्यों भूल गए? क्योंकि उस समय तो कॉमन बात थी कि धम्म सिखाना है, धम्म का प्रकाश है। आज भी बहुत जगह प्रकाश उत्सव मनाते हैं अपने गुरुओं का। लोग कहते हैं हम अपने गुरु का प्रकाश उत्सव मना रहे हैं, क्योंकि उन्होंने प्रकाश दिया था ज्ञान का, तो प्रकाश उत्सव मनाते हैं लोग। तो ये प्रकाश उत्सव यानी धम्म प्रकाश उत्सव बहुत पहले से बुद्ध के बाद या बुद्ध के समय से स्टार्ट होना शुरू हुआ। तब ये दीपावली के नाम से नहीं होगा, या दियावली के नाम से या दिवाली के नाम से नहीं होगा। और इसमें ये जो जोड़ा गया है, जुआ खेलना, शराब पीना, मांस खाना, पटाखे छोड़ना, ये दरअसल धम्म को ख़त्म करने का या धम्म को मोड़ने का या इसका व्यापारिक रूपांतरण करने का एक सफल प्रयास रहा है, जैसा कि सारे के सारे फेस्टिवल में रहा है जो भारत के रहे हैं।
भारत के सारे फेस्टिवल जितने भी हैं वो कृषि प्रधान हैं, कृषि रहे हैं यहाँ पर, या जानवर प्रधान हैं, या पारिवारिक प्रधान हैं, वो प्रधान रहे हैं। तो ये जो फेस्टिवल रहा, क्योंकि अब बुद्ध आ गए हैं, आके वो रुके हैं, पहुँच गए हैं दीपावली में, तो उस दिन इसको कहते हैं कि ये प्रकाश का दिन है, आज भगवान आए हैं तो प्रकाश देंगे, तो वो धम्म का प्रकाश देना शुरू करते हैं। और धम्म का प्रकाश दे रहे हैं तो अगले दिन नाम क्या पड़ता है? गोवर्धन। अब गोवर्धन जो शब्द है, धन का मतलब किसी भी हालत में पैसा और रुपया नहीं है, क्योंकि पैसा रुपया तो उस समय था नहीं, कोई चेक नहीं है, कोई अकाउंट नहीं है, कोई सोना नहीं, कोई चांदी नहीं। तो दरअसल धन किसको कहते थे? पहले समय में धन उसको कहते थे जो ज्ञान होता था। धनवित्ती नाम है इसका असली। धनवित्ती का मतलब है कि ज्ञान का पूरा संग्रह, इसको धनवित्ती बोलते हैं। तो जो लोग धनवान होते थे वो दरअसल ज्ञान के जानकार होते थे, उनको धनवान बोला जाता था। तो ज्ञान के जानकार को बाद में ये चीज़ों से जोड़ दिया गया, इसका व्यापारीकरण हो गया, तो दिक्कतें ज़्यादा हो गई। लोग धन का मतलब जो धैर्य, ग्रेन और ज्ञान को छोड़कर पैसे और रुपए पे आ गए और चेक पे आ गए और प्रॉपर्टी पे आ गए। तो उस समय के हिसाब से जो गोवर्धन है, गोवर का मतलब है गौतम वरंग। गो का मतलब गाय नहीं होता और गो का मतलब गोबर भी नहीं होता, क्योंकि आप को जो बताया गया है और जो दिमाग में डाला गया है और जो किताबों में लिखा गया है वो ये है कि गोबर वो होता है जो गाय मल करती है। पाली में गौ का कोई भी ऐसा शब्द नहीं है जिससे गाय बनता हो, और ना गाय का शब्द है। पाली में धनु शब्द है, यानी जो काव है उसको धनु बोलते हैं, ना गौ बोलते हैं ना गाय बोलते हैं। गौ और गाय बहुत बात के शब्द हैं जो बदले गए हैं। दरअसल पाली में जो गौ का मतलब है वो गौतम की लाइनेज से है, यानी गौतम का जो कुल है उससे गौतम है, यानी जो चीज़ उससे संबंधित है गौतम कुल से और गौतम से, वो गौ से आरंभ होती है। जैसे गौरखा, गौरखा का मतलब है गौतम की रक्षा करने वाले, रक्षा करने वाले। गोरखपुर यानी कि गौतम की रक्षा करने वाले जो लोग पूरी तरह से करते थे, जहाँ रहते थे, गोरखपुर हो गया। तो ये जितने भी शब्द गौ से आते हैं वो सारे गौतम से संबंधित हैं। तो वर का मतलब क्या है? वर का मतलब होता है मौका या श्रेष्ठ, यानी गौतम का श्रेष्ठ। गौवर का मतलब हो गया गौतम का श्रेष्ठ, और धन का मतलब हो गया, आप धम्म भी कह सकते हैं और ज्ञान भी कह सकते हैं। तो गौतम वरंग यानी गौतम वर धम या गौतम वन वर धन, यानी उनका ज्ञान जो सबसे श्रेष्ठ है वो दे रहे हैं। तो उस दिन नाम पड़ गया गौतम वर धन या धम।
और उससे अगले दिन जैसे जैसे वो ज्ञान दे रहे हैं, लोगों को सिखा रहे हैं, तो क्या होता है, भय दूर, यानी भय दूर हो रहा है। तो भय दूर का दिन है, यानी भय दूर होना शुरू हो गया। तो भय दूर से भैया बना दिया और दूर का दौज कर दिया। भैया शब्द पाली में नहीं है, क्योंकि भैया में दो मात्राएं लगती हैं और दो मात्राओं का एक भी शब्द पाली में नहीं है, तो ये भय दूर है। भय दूर का मतलब है कि जैसे जैसे ज्ञान प्राप्त होता है, ज्ञान का प्रकाश आता है, धम्म का प्रकाश आता है, भय दूर होना शुरू होता है। और भदंत जो बोलते हैं, जो भिक्खु होते हैं उनको भदंत बोलते हैं। तो भदंत का मतलब है जिसका भय का दंत हो गया हो, दमन हो गया हो, जिसका भय खत्म हो गया हो। और भंते भी उसको बोलते हैं जिसका भय का अंत हो गया हो। भदंत की शॉर्ट फॉर्म है भंते, यानी भदंत पूरा नाम है, शॉर्ट में भंते बोलते हैं। तो जो भय को दूर कर देता है, अपने भय को दूर कर लेता है, दमन कर देता है, दंत कर देता है। दंत का मतलब दमन होता है, उसको भदंत बोलते हैं या भंते बोलते हैं। तो वहाँ लोगों का भय दूर हो रहा है। तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, महिलाओं में और बच्चों में, जो महिलाएं हैं उनमें तो बड़ा जोश है, वो सीख रहे हैं, अपना भय दूर कर रहे हैं, नई जानकारी है, नया प्रकाश है, पहली बार देखा है, भगवान ने इतना धम्म को जाना है। क्यों जाना है? क्योंकि अगर उस शाक्य वंश में धम्म पहले से होता, ये जानकारी पहले से होती, तो सिद्धार्थ गौतम को छः साल मेहनत करने की जरूरत क्या थी? या कहीं किसी के पास होता ये ज्ञान तो सिद्धार्थ गौतम पेड़ के नीचे बैठ के क्यों दृढ़ संकल्प करते, फिर किसी से सीख लेते, जैसे बाकी सीखा उन्होंने मगर बात नहीं बनी। तो उस समय किसी के पास था भी नहीं। और जब बुद्ध को यानी कि सिद्धार्थ गौतम को ये ज्ञान प्राप्त हुआ तो उनको खुद यकीन नहीं हुआ कि जो ज्ञान प्राप्त हुआ है वो है भी क्या, पूरा क्या है, क्योंकि कोई बताने वाला नहीं। इससे ज़्यादा किसी के पास ज्ञान हो तो बताए। अभी जो सबसे बड़ा ज्ञान तो उन्हीं के पास है, अल्टीमेट ज्ञान है। तो समस्या आ गई। तो सात हफ्ते तक तो सिद्धार्थ ने खुद चेक किया क्या सच में परम ज्ञान, लास्ट अल्टीमेट ज्ञान, अल्टीमेट नॉलेज माइंड की और बॉडी की आ गई या नहीं आई, सीखी या नहीं सीखी। सात हफ्ते में जाके यकीन हुआ, तब लोगों को सिखाने का काम शुरू किया, तब लोगों को बताने का काम शुरू किया। तो जो गो गौतम वरंग धन है, यानी कि वो सिखाने का है, उसको बाद में गोबर से बदल दिया। गोबर कहते हैं कि जो धेनु करती है, काव करती है, जो मल करती है, मढ़े बोलते हैं, मिढ़े बोलते हैं इसको पाली के अंदर। अब मिढ़े तो सभी का होता है, अगर गाय के मिढ़े को गोबर बोलेंगे तो भैंस के मिढ़े को यानी मल को क्या बोलेंगे? भैंस के भैंसवर, या जो बकरी है उसकी क्या बोलेंगे? बकरी वर, या जो घोड़ा है उसके क्या बोलेंगे? घोड़ावर, या जो बैल है उसको क्या बोलेंगे? बैलवर। तो ऐसा नाम कहीं नहीं मिलता। इसका मतलब है कि गोबर जो नाम है वो झूठा नाम है, क्योंकि गोबर अगर होता तो बाकी सबको भी फिर उसके नाम से बोला जाता। जैसे आदमी जो करता है तो उसका आदमी वर होता, नरवर होता, तो इसलिए ये झूठा है। दरअसल गौतम वरंग को बदलने के लिए, लोगों के दिमाग में गाली डालने के लिए, गंदगी डालने के लिए इसको धेनु के जो मिढ़ है, जो मल है, उससे कंपेयर किया गया और उसका नाम उसमें प्रोजेक्ट किया गया और बताया गया। इसको ठीक कर लें। फिर लगातार महिला जो सीखती हैं तो वो Vipassana साधना करती हैं तो Vipassana साधना में तो एक दिक्कत यह है कि आप पूरा खाना नहीं खा सकते। खाने की मात्रा की जानकारी आपको होनी चाहिए, वरना आपको नींद आएगी, आप कर नहीं सकते। तो महिलाओं ने खाना छोड़ दिया। तो वो क्या कर रही हैं, उपोषित कर रही हैं। मगर Vipassana तभी कर सकते हैं, खाने की मात्रा हो, यानी कि कम खाना खाना है, खाना जरूर है, तो उनको अर्ध दिए जाते हैं, यानी कि बीच में आधा खाना दिया जाता है, अर्ध दिए जाते हैं। तो अर्ध क्या है, उनको अर्ध में बना के खरना दिया जाता है, जिसको खीर बोले बाद में, छीर बोलते थे पहले। तो छरना, छीर या खरना, तो खरना का मतलब है जिसमें वो दूध और चावल का मिला के उनको दिया जाता था, वो खरना दिया जाता है। और वो घर के अंदर Vipassana साधना कर रही है तो इसलिए ऐसा इंतजाम किया जाता है कि उनको धूप भी लगे और वो स्थिर हैं, बिल्कुल ऐसे स्थिर हैं कि चाहे बेशक वहाँ पानी है तो पानी में भी स्थिर हैं क्योंकि ध्यान साधना में है, चाहे बेशक वहाँ हवा चल रही है वहाँ वो स्थिर हैं, तो अगर पानी भी आ गया तो स्थिर हैं। तो महिलाएं सीख रही हैं, तो छः दिन हो गए सीखते सीखते, क्योंकि जो दीपावली अमावस्या है उसको आए थे और अगले दिन से सिखाना शुरू शुरू किया और अगले दिन से सिखाना शुरू करते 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 भय दूर हो रहा है। तो जब उनका भय दूर हो रहा है तो फिर वो छठे दिन में उनको कन्फ्यूजन पैदा होता है। छठे दिन में बहुत सारे साधक और बहुत सारे जो Vipassana करने वाले लोग हैं, मेडिटेशन करने वाले लोग हैं, उनको ये भ्रम होने लगता है जो हम कर रहे हैं उससे कुछ हमें प्राप्त हो नहीं रहा है, कुछ होगा भी या नहीं होगा, अरे ये बेकार की चीज़ तो नहीं है, हमें बेकार फालतू में नहीं बैठा दिया, कुछ आया तो है नहीं, कुछ हमारा भला तो हुआ नहीं। ये छठे दिन और पाँचवें दिन बहुत ज़्यादा होता है, इल्यूजन होता है, भ्रम होता है, घबरा जाता है आदमी। इसलिए इस छठे दिन को खास दिन बनाया गया ताकि उससे निकल सकें, इसको छठ बोलते हैं। और जो इससे निकल जाता है वो आगे अपना सारा जीवन सुख में करता है, इसलिए इसको छठ बोलते हैं। तो छठ का बड़ा फेस्टिवल, क्योंकि छठ विजय प्राप्त कर ली ना, Vipassana साधना में जीत गए, छठा दिन निकाल दिया, तो छठ का दिन उस क्षेत्र में बहुत धूमधाम से मनता है। यानी कि वहाँ जो दीपावली है, बुद्ध के आने का दिन जो है, वो इतना धूमधाम से नहीं मनता जितना कि सक्सेस का यानी सफलता का दिन बहुत ज़्यादा बनता है। और उसके बाद में फिर लोग लगातार सीखते रहते हैं, सीखते रहते हैं। और ये जो गोवर्धन के बाद में जो अगला दिन आता है भैया दूज का, तो भैया दूज आता है, बहन दूज नहीं आता। इससे ये पता चलता है कि भैया जो शब्द है वो फर्जी शब्द है, क्योंकि बुद्ध के समय में महिलाओं की मान्यता ज़्यादा थी, पुरुषों की मान्यता कम थी। अगर पहले आएगा तो बहन दूज आएगा, बाद में आएगा तो भैया दूज आएगा, मगर खाली भैया दूज आता है। इससे ये क्लियर हो जाता है कि झूठा शब्द है, ये दरअसल भय दूर करने का दिन है।
तो ये सारी की सारी जो दीपावली की, धम्म प्रकाश उत्सव की, धम्म प्रकाश दिन की, धम्म प्रकाश दिवसों की, या दीपदान की, या दीपदानोत्सव की, दीपदान का मतलब है प्रकाश का दीप देना, जो भी उत्सव का दिन है, ये भारत में और एशिया के अंदर, म्यांमार में, नेपाल के अंदर और ये थाईलैंड के अंदर, इधर श्रीलंका के अंदर, जहाँ जहाँ थेरावादी लोग हैं वहाँ आज भी दिए जलाते हैं। और राजस्थान में भी चौरासी हज़ार दिए आज भी चलते हैं, क्योंकि बताते हैं कि अशोक की जो चौरासी हज़ार दिए हैं उनकी खुशी में लोग दिए जलाते हैं। चौरासी हज़ार स्तूप हो सकता है बाद में लोगों ने स्टार्ट किए हों, उसके हिसाब से बना हो, मगर दिए सब जलाते हैं। एक प्रतीक है कि धम्म का प्रकाश फैल रहा है और भिक्खु पवर्णा के लिए निकल रहे हैं और बुद्ध भी निकल चुके हैं। सबसे पहले वो अपने गांव आए हैं, छः सात साल बाद आए थे, क्योंकि तब तक राहुल उनका बड़ा हो गया था और वहाँ उन्होंने पूरा धम्म का प्रकाश दिया, राहुल को भी दिया, अपने बेटे को भी दिया, सबको सिखाया। तो ये जो फेस्टिवल है, ये फेस्टिवल इसलिए बड़ा होता जा रहा है और इसलिए पहले से बड़ा है क्योंकि ये धम्म का प्रकाश है। अभी मान्यताएं बदल गई, पुरानी जानकारी दब गई, नई जानकारी आ गई, मगर ऑथेंटिक नहीं है नई जानकारी, क्योंकि जो ऑथेंटिक जानकारी है वो बड़ी बहुत ही ज़्यादा लोगों के मन मस्तिष्क में होती है। इसलिए इस दीपावली को या इस धम्म प्रकाश उत्सव को लोग नाम भूल गए, इसका पर्पस क्या था ये भूल गए, मगर उत्सव नहीं भूले। आज भी वो अपने घर में जो धई आती है, धई माता होती है, जिसको लक्खी माता बोलते हैं, लक्ष्मी माता बोलते हैं, जो सिद्धार्थ की माँ का नाम है, जो सिद्धार्थ की माँ है, उनकी वो पूजा करते हैं, क्योंकि घर के अंदर बहुत ज़्यादा दही और धान्य आया है। उसकी पूजा का मतलब है कि वो पावन वचन जो बुद्ध के हैं उनको जानते हैं। पूजा का असली मतलब मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि असली पूजा। तो जब आपको दीपावली पे असली पूजा करनी है तो असली पूजा का मतलब है कि आपने धम्म को सीखना है, धम्म को जानना है, धम्म को मानना है, धम्म की प्रैक्टिस करनी है। उससे आप सही मायने में जो धम्म प्रकाश है उसको अच्छी तरह से जानेंगे, उन पावन वचनों को जानेंगे। पावन वचनों को जानना ही पूजा होता है। धम्म के पावन वचनों को जानना धम्म की असली पूजा है। यही दीपावली की पूजा है, यही धम्म प्रकाश उत्सव की पूजा है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी copyright free हैं। आप अपने facebook पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu.